हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, हम लोग ci si पढ़ रहे थे, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज। चक्र साधारण ब्याज के कुछ क्वेश्चंस को बनाए थे कि कितना गुना, कितने वर्ष में कितने गुनी हो जाएगी या कितना गुना हुआ है तो उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह वगैरह, इस तरह का क्वेश्चन। अब यही क्वेश्चन चक्रवृद्धि ब्याज में भी आता है, compound interest में। compound interest का क्वेश्चन साधारण ब्याज के क्वेश्चन से ज़्यादा आसान होता है और आपके परीक्षा में हमेशा आते रहता है ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन पे आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, आपको एक सेकंड से दो सेकंड ही लगेगा। तो आप इस सवाल को देखिए, क्या है क्वेश्चन। पंद्रह हजार रुपये की धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से छः वर्ष में दो गुनी हो जाती है। आप पंद्रह हजार रुपया मान लीजिए बैंक में जमा किए, कितना साल के लिए जमा किए? छः साल के लिए, और वो कितना गुना हो गया? दो, दो गुना, मतलब पंद्रह हजार आपका तीस हजार बन गया। अब बोल रहा है कि चौबीस वर्ष बाद यह कितनी हो जाएगी, मतलब अगर इस पैसा को आप छः साल के बाद नहीं चौबीस साल के बाद निकाले तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको कितना हो जाएगा, पंद्रह हज़ार रुपये आपका कितना हो जाएगा, कैसे पता चलेगा? तो बैंक में जाते हैं तो आप जोड़ते हैं ना कि इतना साल में इतना तो इतना साल में, तो इसके लिए बहुत आसान मेथड है। आप देखिए, इधर लिखिए वर्ष मतलब ईयर, और इसका टेबल पढ़िए। वर्ष का क्या पढ़ेंगे? पहाड़ा या टेबल, ठीक है। और एक साइड लिखेंगे गुना, कितना गुना हो गया या कितने गुनी हो गई। अब गुना वाले में क्या करेंगे? पावर देंगे। वर्ष वाले में हम लोग पहाड़ा पढ़े थे और गुना वाले में हम लोग क्या करेंगे? पावर देंगे, घात जिसको बोलते हैं, टेबल नहीं सॉरी पावर। अब देखिए आपका है छः साल, अब छः एक छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चक चौबीस, यही चौबीस साल का निकालना है। एक बार गुना किए, दो बार, तीन बार, चार बार। अब इधर हमारा कितना गुना हो रहा था? दो, छः साल में दो, दो का पावर एक, फिर बारह साल में दो का पावर दो, अठारह साल में दो का पावर तीन और चौबीस साल में दो का पावर चार। इधर टेबल पढ़ते गए, इधर दो जो गुना था, जितना गुना हो जाता है उसका पावर देते चले गए। शुरू में एक का टेबल था तो एक पावर दिए, यहाँ छः का दो, छः इंटू टू हुआ था तो यहाँ टू का पावर टू किए, यहाँ छः इंटू थ्री हुआ था तो थ्री का पावर टू का पावर थ्री किए, और सिक्स इंटू फोर है तो टू का पावर फोर किए। अब दो का पावर एक कितना होता है? दो, दो दूनी चार, दो का पावर तीन आठ हो जाएगा, और दो का पावर चार सोलह।
तो छः वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो चौबीस वर्ष बाद हमारी धनराशि कितनी हो जाएगी? सोलह गुनी हो जाएगी। चौबीस वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? सोलह गुनी। तो पंद्रह हज़ार का सोलह गुना कर दीजिए। पंद्रह हज़ार आपका पैसा था, इसका सोलह गुना हो गया। तो सोलह गुना कीजिएगा तो क्या होगा? तीन जीरो तो है ही, पंद्रह छक नब्बे, नौ पंद्रह नौ चौबीस, मतलब दो लाख चालीस हज़ार रुपया आपका हो जाएगा। अगर पंद्रह हज़ार रुपया आप चौबीस साल तक छोड़ देंगे तो आप भी सोचिए कि आपको अपना पैसा बैंक में कितने दिन तक जमा करना है। है ना बेहद आसान। अगर ये पंद्रह हज़ार की जगह मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये आपको रखना है बैंक में और छः वर्ष में दुगना होता है, अब तो बैंक में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम गया है, तो मान लीजिए कि दस वर्ष में दुगना होता है, तो आपसे अगर पूछ दे कि तीस वर्ष बाद यह कितनी होगी, दस वर्ष में दोगुना हो जाता है तो तीस वर्ष में क्या होगा, तो दस का टेबल पढ़ेंगे, दस इकाई एक, दस, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, दो का पावर एक, दो दूनी दो का पावर दो मतलब चार, यहाँ पे दो हुआ था, और दो का पावर तीन मतलब आठ, मतलब तीस वर्ष में आपका पैसा कितना हो जाएगा, आठ गुना हो जाएगा। है ना बेहद आसान। तो इस आसान चीज़ को आप अपने कॉपी में लिख लें, एक कागज़ पे लिखें और जहाँ पढ़ते हैं वहाँ चिपका दें, क्योंकि जब तक आपके दिमाग में नहीं चिपकेगा तब तक कोई भी ट्रिक जो हो, जो बहुत आसान भी हो, हम आपको शुरू में भी बोले हैं कि ट्रिक पे बहुत ज़्यादा विश्वास हम लोग नहीं रखते हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पर इस तरह के, इस तरह के जितने भी सवाल होते हैं तो उसमें आपको ट्रिक लगाना मजबूरी है, क्योंकि अगर मेथड से चलेंगे तो कंपटीशन में बंद तो जाएगा पर आप पास कभी नहीं करेंगे कोई ज़िंदगी में नहीं। उसके लिए ये काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसमें फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह निकालना पड़ेगा, बहुत लंबा प्रोसेस चला जाएगा। तो इसका सिंपल यही तरीका है। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। इसमें आप कोई भी धनराशि करते जाइए, पाँच हज़ार के जगह दस हज़ार कीजिए, पचास हज़ार कीजिए, दस वर्ष के जगह पाँच वर्ष कीजिए या पंद्रह वर्ष कीजिए, दो गुने की जगह तीन गुने कीजिए, और उसके बाद इस तरह से बनाते जाइए। एक चीज़ और बार बार मैं बोलता हूँ, यूट्यूब पे पढ़ने में सबसे ज़रूरी यही है, यूट्यूब पर अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो आप कॉपी और कलम लेके ही पढ़ें। अगर आप बिना कॉपी कलम के पढ़ रहे हैं तो आप अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए इतना ही आज, ओके। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा, और अगर चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Okay, bye.